दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपका अपने ही चैनल में। इस वीडियो में आपको England women versus West Indies women के बीच जो मुकाबला खेला जाएगा इसको हम लोग कवर करेंगे। ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का दूसरा मुकाबला खेला जाएगा जो कि साउथ अफ्रीका में खेला जा रहा है। इसका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का दूसरा मुकाबला वुमेन्स का ये खेला जाने वाला है, खेला जाने वाला है England women versus West Indies women के बीच में। सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में डिस्कस करें कि इसमें आपको क्या क्या इस वीडियो में मिलने वाली है। तो सबसे पहले मैं बात करूँ dream11 team, कुछ स्टैट्स इन्फॉर्मेशन, उसके साथ साथ dream11 में जो ग्रैंड लीग की टीम होती है उनके कैप्टन एंड वाइस कैप्टन जो ग्रैंड लीग के प्लेयर होते हैं जो हमें ग्रैंड लीग जितवा सके वैसे वैसे प्लेयर्स को भी शॉर्ट लिस्टेड किया गया है। और साथ ही साथ आपको इसमें बहुत सारी चीज़ें information, pitch report, player report, बहुत सारे चीज़ें इस वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव, बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल होने वाली है। तो इस वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बाकी बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलेगा। चलिए इस वीडियो को बिना देरी करते हुए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, क्योंकि वहीं पर आपको छह ग्रैंड लीग की टीम बिल्कुल ही मुफ्त मिलने वाली है और मैच स्टार्ट होने के बीस मिनट पहले। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना देरी करते हुए। वेन्यू की बात करें तो वेन्यू बोलैंड पार्क यहाँ पे पार्ल में खेला जाएगा, जो कि ग्यारह फरवरी यानी आज के मुकाबला शाम छः बज के तीस मिनट से होने को है। जो कि आपको मैं बता दूं ये बोलैंड पार्क पार्ल में मुकाबला होगा। ग्राउंड के पिच रिपोर्ट, ग्राउंड के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे किस तरीके से पिच खेलती है। टोटल मैच इस पिच पे तीन वर्ल्ड कप मुकाबले खेले गए हैं, ती, तीन वर्ल्ड कप टी ट्वेंटी, जो कि आप वर्ल्ड टी ट्वेंटी देख सकते हैं कि यहाँ पे जिसमें से पहले बैटिंग करते हुए दो मुकाबले जीते हैं और बैटिंग फर्स्ट करते हुए एक मुकाबले, बस चेज करते हुए एक मुकाबले और पहले बैटिंग करते हुए दो मुकाबले इस पिच पे जीते गए हैं। जो कि एवरेज फर्स्ट इस स्कोर की बात करें तो एक सौ बारह इस पिच के, क्योंकि साउथ अफ्रीका में उतने रन्स आपको वुमेन्स के बैट से नहीं देखने को मिलेंगे। हो सकता है एक सौ साठ, सत्तर, एक सौ सत्तर, अस्सी बहुत ही बहुत हाईएस्ट स्कोर हो जाए। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो इंग्लैंड वुमेन ने एक सौ सैंतालीस रन इस पिच पे हाईएस्ट स्कोर किया है। अब बात करें लोएस्ट स्कोर की तो साउथ अफ्रीका वुमेन ने तिरानवे रन पे लोएस्ट स्कोर किया। और उसके साथ साथ मैं बता दूं वर्ल्ड कप का T twenty world cup women's का पहला मुकाबला साउथ अफ्रीका वर्सेज यहाँ से श्रीलंका वुमेन के बीच जो खेला गया था, जिसमें से श्रीलंका वुमेन ने उस मुकाबले को जीता है। अब बात बात करें थोड़ा सा जितने भी तीन मुकाबले खेले गए हैं किस तरीके से रन स्कोर हुए, तीनों के तीनों एक सौ पचास के नीचे गए हैं। आप जैसे कि देख सकते हैं तीनों के तीनों यहाँ पे एक सौ पचास के नीचे गया है। और उसके साथ साथ स्कोर की बात करें तो एक सौ सत्तर, एक सौ पचास, एक सौ सत्तर के बीच में अगर यहाँ तक आ जाती है तो बहुत ही अच्छी टीम परफॉर्मेंस कर जाएगी। एक सौ पचास के ऊपर अगर कोई भी टीम अगर आ जाती है तो वहाँ पे समझिए उसके लिए बहुत ही बड़ा टोटल हो जाता है सामने वाले टीम के लिए। यहाँ से उसके बाद बात करें रिसेंट मैच इस पिच पे खेला गया उसके बारे में, जो आठ फरवरी को खेला गया था पाकिस्तान वुमेन और साउथ अफ्रीका वुमेन के बीच में, जो कि पाकिस्तान वुमेन ने पहले बैटिंग करते हुए एक सौ बयालीस रन स्कोर किए थे बीस ओवर में और साउथ अफ्रीका वुमेन ने एक सौ रन चेज कर गए सिर्फ और सिर्फ 18 ओवर 4 गेंदों में। अब दो गेंदों में यहाँ से बात करें जिसमें पेसर्स ने दो विकेट निकाले थे और स्पिनर्स ने तीन। अब बात करें हेड टू हेड स्टैट्स के बारे में, जिसमें जो कि इंग्लैंड वुमेन और यहाँ से वेस्ट इंडीज वुमेन में कौन किस पे भारी पड़ा है उसकी बात करें, जितने भी टोटल मुकाबले 26 खेले गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं टोटल 26 मुकाबले खेले गए हैं, उसमें से 26 मुकाबले में से 18 मुकाबले पहले मतलब कि यहाँ से इंग्लैंड ने जीता है और 8 मुकाबले यहाँ से जो कि वेस्ट इंडीज़ ने जीता है। तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली आप कह सकते हैं कि पचहत्तर परसेंट जो चांस है वो डायरेक्टली और डायरेक्टली इंग्लैंड को सपोर्ट मतलब के फेवर में जा रहा है कि हाँ इस मुकाबले को पचहत्तर परसेंट चांस है कि ये जीतेंगे, जो कि इंग्लैंड के जो वुमेन्स है वो जीतेंगे। अब उसके साथ साथ बाकी क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, क्रिकेट अनिश्चितताओं का खेल है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन जिस तरीके से स्टैट्स बता रहा है वहाँ से इंग्लैंड बहुत ज़्यादा भारी है यहाँ पे इन पे। अब बात करें इंग्लैंड के प्लेइंग इलेवन, इंग्लैंड वुमेन के प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो यहाँ से सबसे पहले यहाँ से देखिएगा Danielle Wyatt, Nat Sciver, S Dunkley, Ellen Capsey, K H Knight, उसके साथ साथ आप ए जोन्स, के ब्रंट, एस सिल्टोन, उसके बाद केट क्रॉस, चार्ली डीन और यहाँ पे एक सर्रा ग्लेन आपको देखने को मिल जाएंगी। अब थोड़ा सा हम लोग इनकी बारी बारी परफॉर्मेंस की थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि ये बारी बारी किस तरीके से इनकी परफॉर्मेंस है, जो कि यहाँ से देखिएगा डैनियल वाइट से डैनियल वाइट से यहाँ से आपको मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। यहाँ पे ग्यारह टोटल ग्यारह प्लेयर का मैं यहाँ से कम मतलब कि दिखाने वाला हूँ किस तरीके से इनका परफॉर्मेंस और स्टैट्स और रिकॉर्ड्स हैं। यहाँ पे देखिएगा चौबीस, ग्यारह, बीस, उनतीस, मतलब कि पिछले पारी की बात करें तो पिछले पारी में इन्होंने बहुत ही अच्छा मतलब कि जितने भी पारियाँ अभी तक खेली है मिला जुला के वुमेन्स की बात करें तो इन्होंने बहुत ही परफेक्ट पारियाँ खेली है। उसके साथ साथ यहाँ पे हेड टू हेड की बात करें तो हेड टू हेड में आठ मैचेज में मतलब वेस्ट इंडीज़ के सामने आठ मैचेज में दो सौ एक रन स्कोर किए हैं और अट्ठाईस का इनका एवरेज है। टी ट्वेंटी में टोटल स्टार्स देख सकते हैं कि बिरासी मैचेज में उन्नीस सौ रन टोटल इन्होंने पूरा किया है। अब बात करें यहाँ से दूसरे जो कि नेट स्कीवर की, तो नेट स्कीवर की भी देख सकते हैं जो कि इन्होंने ये बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग करते हैं। आपको बैट्समैन के साथ साथ बॉलर्स मिल जाएंगे जो कि ऊपर बॉलिंग कर बैटिंग करने आते हैं। आप इनका भी स्टार्स देख सकते हैं जिसमें हर हर मैचेज में दस से ऊपर रन इन्होंने स्कोर किया है। बाकी बात करें यहाँ से हेड टू हेड मैचेज की, तो यहाँ से टोटल टोटल यहाँ से दस मैचेज में तो दोस्तों यहाँ पे हेड टू हेड रिकॉर्ड्स देख सकते हैं कि दस मैचेज में इन्होंने एक सौ छिहत्तर रन स्कोर किया है, मतलब नौ इनिंग में इन्होंने पांच विकेटें भी निकाला है। तो आप देख सकते हैं कि ये डायरेक्टली यहाँ पे अगर नेट स्कीवर अकेले भारी रही है यहाँ पे वेस्ट इंडीज वुमेन पे, तो आप टोटल यहाँ पे बहुत सारे स्टैट्स आप देख सकते हैं कि टोटल तिरासी मैचेज में पंद्रह सौ बहत्तर रन स्कोर किए है। बाकी उसके बाद बात करें एस डंकली की, जो कि इन्होंने बहुत ही ज़्यादा अच्छी अच्छी उम्दा उम्दा पारियाँ इन्होंने खेली है, साठ, उनसठ, सात, पैंतीस, मतलब ओवरऑल बात करें तो इन्होंने सबसे ज़्यादा बेटर बैटिंग परफॉर्मेंस इंग्लैंड की तरफ से एस डंकली नहीं दिया है। टोटल चालीस मैचेज में पाँच सौ अस्सी रन, मतलब ओवरऑल इनकी बात करें तो यहाँ से उसके बाद बात करें एलिस कैप्सी की, जो कि इन्होंने भी मिला जुला को बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दी है। मतलब इंग्लैंड की टीम मतलब कि उस तरीके से अच्छी परफॉर्मेंस करती है जिस तरीके से आप लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते इंग्लैंड इंडिया जो ऑस्ट्रेलिया के बाद इंग्लैंड ने ही बहुत ही अच्छा वुमेन्स में परफॉर्मेंस दिया है। देख सकते हैं रिसेंट परफॉर्मेंस में ग्यारह मैचेस में एक सौ इकसठ रन, मतलब ये थोड़ा नीचे बैटिंग करनी आती है तो कैप्टन है, आप इन पे आप इनको पिक कर सकते हैं। बाकी यहाँ से बात करें तो ए जोन्स की, तो यहाँ पे अलाना जोन्स यहाँ पे देखिएगा कि उतनी उतनी अच्छी तो परफॉर्मेंस आपको देखने को नहीं मिलेंगी जितनी मतलब ऊपर के जो बैट्समैन और बॉलर्स का देखने को मिल रहा था। इनकी भी उतनी अच्छी परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिल रही। पिछले कुछ मुकाबले में, पिछले पाँच मुकाबले में इन्होंने तीन विकेटें निकाली है। उसके बाद हम लोग बात करें एस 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 लॉन के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो बॉलिंग की है वो किसी नहीं की है। दे, देख सकते हैं यहाँ पे एस एस्टिलॉन, मतलब ओवरऑल बात करें तो यहाँ पे आपको सॉरी गाइज यहाँ पे देखिएगा कि ओवरऑल बात करें तो इन्होंने बहुत ही अच्छी बैटिंग बॉलिंग की है, मतलब तीन विकेटें दो विकेटें तीन विकेटें दो विकेटें, मतलब कि इन्होंने बहुत ही अच्छी बैट बॉलिंग की है अपनी टीम के लिए। तो हम लोग यहाँ से एस स्टिलोन को अपनी टीम में पिक करने वाले हैं। उसके बाद बात करें केट क्रॉस ने भी मिला जुला के बहुत ही अच्छी बॉलिंग की है, आप इनके मतलब ग्रैंड लीग में कैप्टन एंड वाइस कैप्टन दे सकते हैं। बाकी हम लोग यहाँ से बात करें रिसेंट परफॉर्मेंस जो कि लास्ट चार्ली डीन की, तो चार्ली डीन ने भी आप देख सकते हैं बहुत ही तगड़े परफॉर्मेंस इन्होंने बॉलिंग में दी है और ये कुछ भी कर सकते हैं, मतलब इन बहुत ही अच्छे तरीके से बॉलिंग से मैच को चेंज करना जानती है। अब थोड़ा ये लास्ट की बात करें तो साराह ग्लेन, जो कि साराह ग्लेन की बात करें तो साराह ग्लेन ने भी मिला जुला के उतना अच्छा बॉलिंग किया है बस, लेकिन पिछले कुछ स्टैट्स अच्छे नहीं बता रहे हैं। यहाँ से वेस्ट इंडीज इलेवन की, जो कि आप देख सकते हैं वेस्ट इंडीज वुमेन के प्लेइंग इलेवन के बारे में, यहाँ पे आर विलियम्स, एच मैथ्यू, उसके साथ साथ आर एस कैम्पबेले, उसके बाद D Joseph, Stafanie Taylor, Charlie Henry, Chinelle Henry, उसके बाद आलिया एलेनी, उसके साथ साथ सामिला कोनेल, सकीरा सेलमैन, मिसिर मोहल्डर, उसके साथ साथ यहाँ पे केच हमरक। उसके साथ साथ हम लोग राम हरक के बाद आप मैं बात करूँ तो सबसे पहले टोटल के स्टैट्स की बात करते हूँ, टोटल स्टैट्स के बारे में। फिर उसके बाद उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि जो कि टॉप पिक्स होने वाले हैं यहाँ से इंग्लैंड वुमेन की तरफ से कौन कौन से प्लेयर को हम लोग पिक करके जाने वाले हैं। उसकी बात करें तो यहाँ से देखिएगा कि एलेना जोन्स जो कि विकेट कीपर है, ये हमारी टीम में डेफिनेटली होंगे और बहुत ही अच्छी प्लेयर है। उसके साथ साथ यहाँ पे एस डंकली होने वाले हैं, जो कि आप देख सकते हैं राइट हैंडेड बैट्समैन और बहुत ही अच्छी बैटिंग उन्होंने सबसे अच्छा बैटिंग बेटर बैटिंग परफॉर्मेंस इन्होंने दी है अपनी टीम की तरफ से। ये कैप्टन वाइस कैप्टन भी हो सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे हम लोग बात करें थोड़ा सा कि जितने भी ये जो एन स्कीवर है, एन स्कीवर को हम लोग अपनी टीम में पिक करेंगे जो कि नेट स्कीवर। उसके साथ साथ यहाँ पे एक कैप्सी को हम लोग अपनी टीम में डेफिनेटली ऐड करने वाले हैं। जितने भी तीन प्लेयर हैं और उसके बाद यहाँ पे ए जोन्स, उसके साथ साथ यहाँ पे देखिएगा कि ये दोनों आपको चार्ली डीन, चार्ली डीन और इस इस ये दोनों बहुत ही बड़े प्लेयर आपको नजर आएंगे। यहाँ पे सबसे पहले मैं टोटल मैं बता दूं कि यहाँ पे देखिएगा नेट स्कीवर, एस डंकले, एल कैप्सी, उसके साथ साथ ए जोन्स, एस सिटिलोन और उसके बाद यहाँ पे चार्ली डीन। मतलब ये जो प्लेयर है आपके बहुत ही बड़े प्लेयर साबित होंगे और ग्रैंड लीग में भी आपको टॉप पॉइंट्स के रैंक देने वाले हैं। बाकी हम लोग यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ की तरफ से थोड़ा सा बात करें कि वेस्ट इंडीज़ की तरफ से कौन कौन हमारी टीम में होने वाले हैं, तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले एस टेलर को ऐड करेंगे, जो कि एस टेलर ने बहुत ही अच्छी बैटिंग के साथ साथ इन्होंने बॉलिंग भी दी है अपनी टीम के लिए। इसके साथ साथ एस कैंपबेल को अपनी टीम में ऐड करने वाले हैं। देखिए बहुत मतलब कि मिला जुला की बात करें तो इन्होंने बहुत ही अच्छी बैटिंग की है और ये बैटिंग अच्छा करते हैं, तो हम लोग इनको ऑलराउंडर के तौर पर मैंने पिक किया है। यहाँ पे इनको बॉलर बैट्समैन के तौर पर पिक किया है। इसके साथ साथ यहाँ पे एच मैथ्यूज को ही पिक करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्होंने बैटिंग के साथ साथ ऊपर आते भी है बैटिंग करने, उसके साथ साथ बॉलिंग भी अच्छा कर लेते हैं, तो एच मैथ्यू भी हमारे टीम में होने वाले हैं। बाकी बात करें बॉलर्स में, तो बॉलर्स में यहाँ पे बात करें तो सकीरा कोलेन सॉरी यहाँ से यहाँ से सलीमिला कोनेलो होने वाली है। इसके साथ साथ यहाँ पे आपके पास चॉइसेज हैं, देखिए आपके पास चॉइस बहुत ही अच्छे हैं। यहाँ पे ट्रेसन होल्डर हैं और के राम हरक हैं, तो आपके पास चॉइसेज है, आप क्या करना चाहें, आपके पास चॉइस है, आप पिक करना चाहते हैं। बाकी यहाँ से हम लोग बात करें प्लेयर स्टैट्स के बारे में, देखिए आर विलियम्स, सबसे पहले आर विलियम्स की बात करें तो इन्होंने भी कुछ परफॉर्मेंस अच्छा नहीं दिया है जिस तरीके से उनके स्टैट्स शो हो रही है। इसके बाद बात करें अगर इनकी एच मैथ्यू की, तो एच मैथ्यू को मैंने पिक भी करवाया है, कैप्टन और वाइस कैप्टन भी आपसे मैं पिक करवाऊंगा, क्योंकि इस तरीके की जो कि पचास रन तीन विकेट, पंद्रह रन एक विकेट, चौंतीस रन एक विकेट, चौंतीस रन, मतलब मतलब ओवरऑल बात करें तो नब्बे परसेंट अगर मैच किसी बंदे किसी प्लेयर पे चलता है अगर वेस्ट इंडीज वुमेन में, तो ये है एच मैथ्यू। उसके साथ साथ यहाँ पे बात करें प्लेयर स्टैट्स के बारे में, तो प्लेयर स्टैट्स आप उसकी इनकी देख सकते हैं कि एस कैंपबेल की मैंने इनको भी पिक करने के लिए इसलिए बोला है क्योंकि आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे बैटिंग आपको करके देने वाले हैं। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि इन, ये थोड़ा नए नए हैं, नए नए प्लेयर हैं। डेजेनबा यहाँ पे जोसेफ की बात करें तो जोसेफ यहाँ पे इनकी जो कि देख सकते हैं पिछले कुछ मुकाबले यहाँ से आपको पता नहीं हो पाएंगे। बाकी यहाँ से स्टेफनिया टेलर की बात करें तो इन्होंने मतलब कि बहुत ही अच्छी बॉलिंग के साथ साथ बैटिंग भी करते हैं, ऊपर बैटिंग करने आते हैं दो नंबर पे, उसके साथ साथ ये बॉलिंग भी करते हैं, तो हम लोग अपनी टीम में डेफिनेटली इनको ऐड करने वाले हैं। उसके साथ साथ बात करें चैनल हेनरी की, तो इनको हम लोग थोड़ा सा आप इनको चाहें तो ग्रैंड लीग में चॉइस दे सकते हैं, अगर ये करेंगे तो बैटिंग और बॉलिंग दोनों से बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस करके आपको देने वाले हैं। अब हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करेंगे इनके बारे में, जो अलेनिया अलेह के बारे में, जो कि इनको बहुत सारे लोगों ने पिक नहीं किया और ये थोड़ा सा हमें यूजलेस भी लगते हैं, मतलब कि किसी को हल्के में नहीं ले सकते, लेकिन फिर भी यहाँ से हम लोग उनको पिक नहीं करने वाले हैं। इनकी भी कोई रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, ये कुछ ज़्यादा मैचेज नहीं खेले हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे समीला कोनेलोल भी की बात करें तो ये मतलब कि इन्होंने बहुत ही अच्छे प्लेयर है, भले ही इन्होंने विकेटें ना निकाली हो आपके जो कि head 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 to head यहाँ पे इंग्लैंड के सामने पाँच मैचेज में थे छः विकेटें निकाली है, आप इनके साथ जा सकते हैं, जो कि आपको बहुत ही अच्छा चॉइस मिलने वाले हैं। अब यहाँ से बात करें तो सकीरा सेलमैन, इनको हम अपनी टीम में इसलिए पिक करेंगे क्योंकि देख सकते हैं बहुत ही अच्छी इन्होंने बॉलिंग की है, बॉलिंग के साथ साथ इनका एवरेज और अनट्रस्ट मतलब टोटल स्टैट्स की बात करें, टोटल स्टैट्स इनका बहुत ही अच्छा है। ये थोड़ा सा ये भी न्यू प्लेयर है, ये भी इन्होंने इनका भी परफॉर्मेंस थोड़ा सा लो रहा है और उसने इन्होंने भी कुछ अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है। बाकी चलिए dream11 के ऐप पे चलते हैं, वहाँ पे टीम्स क्रिएट करते हैं। लेकिन अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक करने, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है स्टैट्स निकालने में, एक ग्राफिक डिजाइन करने में, और चैनल पर नहीं है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट, मिलते हैं चलिए dream11 पे, वहाँ पे डिस्कस करते हैं।
जिस तरीके से मैं टीम्स की बात करूँ तो टीम्स में सबसे पहले यहाँ पे विकेट कीपर ऑप्शन में देखिएगा आप लोग, सबसे पहले ए जोन्स को मैंने पिक किया है। बैटिंग ऑप्शन में यहाँ पे एस टेलर और एस कैम्पेबेले को और यहाँ पे एस डंकली को मैंने पिक किया है। बाकी बैटिंग ऑप्शन ऑलराउंडर ऑप्शन की बात करें तो यहाँ से एच मैथ्यूज, यहाँ पे उसके बाद एन एस्कीवर, एल एन कैप्से, उसके साथ साथ बॉलिंग ऑप्शन की बात करें जहाँ से एस कोलोनल, एस स्टिलोन, उसके साथ साथ एस सेलेमेन और सी डीन को मैंने यहाँ पे पिक किया है। बाकी टीम्स देख सकते हैं, टीम्स फाइनल टीम नहीं, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बाकी हम लोग ग्रैंड लीग के जो कि कैप्टन एंड वाइस कैप्टन के बारे में डिस्कस करें, जो हमें ग्रैंड लीग बहुत ही अच्छे तरीके से जितवा सकते हैं, उसके डिस्कस करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एस यहाँ पे एस टेलर, इसके साथ साथ एस डंकली एंड एस्कीवर, उसके बाद ए कैप्सी, उसके बाद यहाँ पे है एच मैथ्यूज और एलेना जोन्स। मतलब ये जितने भी मैंने आपको प्लेयर्स मेंशन किए हैं ये आपको ग्रैंड लीग के बहुत ही बड़े captain and vice captain choices हो सकते हैं और आप इनके साथ कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेकर जा सकते हैं। बाकी बात करें तो ये फाइनल टीम ने, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल में जाकर ज्वाइन हो जाए, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहीं पर अच्छे ग्रैंड लीग की टीम्स में मिलेंगी। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।